नमस्कार दोस्तों, Passion Gardening में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के समय में प्लांट लवर बहुत सारे ऐसे हैं जो चाहते हैं कि उनके घर में बहुत ही ब्यूटीफुल लीव वाले प्लांट्स हो, जिसे वे अपने घर के बरामदे में या कभी-कभी अपने इंडोर में भी रख सके। वैसे आउटडोर में भी रखने के लिए कुछ ऐसे वेरीगेटेड पत्ते वाले प्लांट होते हैं जो बहुत ही सुंदर लगते हैं और उनमें से एक है Dracaena. Dracaena की कई सारी वेराइटी होती है दोस्तों, मेरे पास चार पाँच वेराइटी है। मैं एक एक करके सब दिखलाऊँगी और उसके बाद आपसे सबसे जो पॉपुलर वेराइटी है उस वेराइटी के बारे में, उसकी केयर के बारे में, उनकी, उनकी मिट्टी के बारे में और उनके फर्टिलाइज़र के बारे में मैं आपसे वीडियो में शेयर करूँगी। तो सबसे पहले देखिए कि मेरे पास ये बहुत ही कलरफुल लीफ वाले Dracaena की वेराइटी है। इनका नाम तो मैं नहीं जानती हूँ दोस्तों, परंतु ये Dracaena की ही एक वेराइटी है जो चौड़े पत्ते वाले और बहुत ही ब्यूटीफुल कलरफुल लीफ वाले हैं। दूसरे ये जो वेराइटी है इनके नाम है महात्मा Dracaena. ये महात्मा Dracaena है, इनके भी कलर का आप देख लीजिए कि कितना ये ब्यूटीफुल है। तो ये तीसरी वेराइटी हो गई और एक वेराइटी है Dracaena की, वो ये है जिनमें पत्तों का रंग सिर्फ एक ही कलर का होता है और इसके पतले पतले पत्ते हैं और इनके बड़े होने का, इनके फैलने का डिज़ाइन बिल्कुल song of India की तरह है। song of India भी Dracaena की एक वेराइटी है जिसे Dracaena reflexa भी कहते हैं। उसी की दूसरी वेराइटी ये है जो कि नॉन वेरीगेटेड है। तो अब ये देखिए कि Dracaena की जितनी भी वेराइटी है सभी में नीचे से एक नई बेबी प्लांट निकलते हैं और उसके द्वारा वो घने होते हैं। और दूसरा तरीका है उन्हें कटिंग करके प्रोपोगेशन करने का। आप जहाँ से उन्हें कट करते हैं वहाँ से उनके कई सारे ब्रांचेस निकल जाती हैं। तो स्पेशली मैं आज बात करूँगी Dracaena reflexa की, यानी कि song of India की। और ये देखिए कितने ज़्यादा खूबसूरत होते हैं, इनके कलर, इनके वेरिएशन और इनके फैलने का ढंग, ये तीनों मिलाकर के ये इतने ब्यूटीफुल लगते हैं कि इसके कारण ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। तो सबसे पहले मैं ये बात कर लेती हूँ कि ये, अ, नर्सरी में मिलते हैं तो इनकी कॉस्ट क्या होती है। वैसे यदि आप इन्हें, अ, दो, अ, अ, एक फीट का या आधे फीट का आप इन्हें ख़रीदते हैं नर्सरी में तो इनकी बहुत ज़्यादा कीमत नहीं होती है। आपको पचास से साठ रुपये में इनकी एक प्लांट आपको मिल जाएँगे और एक प्लांट से आप कई सारे प्लांट बना सकते हैं। तो इनकी कीमत बहुत ज़्यादा नहीं होती है। जितनी ये, जितने ये ब्यूटीफुल होते हैं उसके हिसाब से देखा जाए तो इनकी कीमत काफ़ी कम होती है। जब ये बड़े हो जाते हैं, देखिए एक मेरे वीडियो बनाते के समय एक टूट गया और मैंने उसे निकाल दिया, मैं उसे कहीं ना कहीं लगा दूँगी। और जो पहले मैंने आपको Dracaena की वैरायटी दिखाई जो काफ़ी कलरफुल थे, तो उनके पत्ते काफ़ी पानी पड़ने के कारण, तेज़ बौछारों के कारण पत्तों में, अम, पत्ते टूट गए हैं, उनमें दरारें आ गई हैं। तो Dracaena की ये जो वेराइटी है, वेराइटी है, जितने ये खूबसूरत होते हैं उसके हिसाब से इनके कीमत कम होते हैं। आप पचास साठ सत्तर रुपये में ये मिल जाते हैं। और ये मेरी जो वेराइटी है, ये जो प्लांट है, इसे मेरे घर आए हुए तीन साल हो गए हैं। तीन साल पहले मैं जब इसे लेकर आई थी तो ये एक फीट का भी नहीं था।
और मैंने उसे एक ऐसी मिट्टी में लगाया जो मिट्टी बहुत ही पोरस, बहुत ही हल्की और न्यूट्रिशस वैल्यू उसमें बहुत ज़्यादा था। न्यूट्रिशन, न्यूट्रिएंट मैंने उसमें बहुत अच्छे से डाला था और उसके बाद मैंने इन्हें लगा दिया था। तब से वो इसी गमले में लगे हुए हैं और मैं हर महीने उसमें गुड़ाई करती रहती हूँ। तो जब भी मैं गुड़ाई करती हूँ, चूँकि ये प्लांट काफ़ी लंबे हो गए हैं, मुझे लगता है कि साढ़े तीन फीट के तो हो ही गए, साढ़े तीन चार फीट के, और चौड़ाई में भी ये काफ़ी बढ़ गए हैं। तो अब इनके नीचे से देखिएगा कि बहुत सारे छोटे छोटे से रूट्स निकल आए हैं। तो इनकी गुड़ाई करने पर वो रूट्स कट होते हैं तो इनसे फिर इनके नए रूट निकलते हैं, जिससे इनकी ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से होती है। पत्तों का कलर जो है वो बिल्कुल बीच में ग्रीन है और दोनों साइड में येलो कलर के हैं। तो पत्तों के इसी कलर के कारण ये बहुत ही सुंदर होते हैं और इसी में थोड़े होते हैं कि साइड साइड में थोड़े से वाइट होते हैं और बीच में ग्रीन होते हैं। तो हल्का हल्का कहीं कहीं कलर का वेरिएशन जो है वो चेंज हो सकता है, लेकिन बेसिकली ये इसी तरह के ही होते हैं, ग्रीन और लाइट येलो कलर के। और देखिए नीचे से ही इनमें नई नई ब्रांचें निकल, ब्रांच, ब्रांचेस निकलती आती हैं और इस तरह से ये घने होते जाते हैं। तो दूसरी बात आती है इनकी मिट्टी की कि किस तरह की मिट्टी में इन्हें लगाया जाए। तो चूँकि यह जो प्लांट है ये ओशन के किनारे ही पाया जाता है और शायद इसीलिए इसका नाम रिफ्लेक्सा, Dracaena reflexa पड़ा है। तो वहाँ की मिट्टी जो होती है थोड़ी सी बलुआई होती है, यानी कि थोड़े से उसमें बालू यानी कि रेत होते हैं, रेतीली मिट्टी होती है। तो रेतीली मिट्टी में ये बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करते हैं। तो जब भी इसे लगाएँ तो इसमें फिफ्टी परसेंट मिट्टी तो फोर्टी परसेंट इसमें रेत जरूर मिलाएँ, जिसके कारण ये बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करेंगे। मैंने इसे इसी तरह की मिट्टी में लगाया है और देखिए इनके ग्रोथ कितने ज़्यादा, ये कितने ज़्यादा घने हो गए हैं। उसके साथ साथ आपके पास वर्मी कंपोस्ट है तो आप वर्मी, वर्मी कंपोस्ट मिला सकते हैं। यदि आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप काउडंग कंपोस्ट मिला लीजिए, क्योंकि इसमें जो ग्रीनरी होती है, इसके जो पत्ते में ग्रीन कलर आता है वो उसके लिए नाइट्रोजन होना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसमें आप या तो वर्मी कंपोस्ट डालिए या फिर इसमें आप काउडंग कंपोस्ट ज़रूर ही डालिए। नहीं डालने से इनके पत्तों का जो कलर है वो इतना अच्छा ग्रीन नहीं हो पाएगा। अब तीसरी और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात जो आती है वो ही वो है इनके लोकेशन की, क्योंकि कोई भी पत्ते यदि कलरफुल होते हैं, उनमें वेरिएशन होता है, तो उन्हें आपको ऐसे लोकेशन में रखना चाहिए जहां पर सूरज की किरणें उस पर पड़ पाए। <clears throat> Sorry, जब तक सूरज की किरणें उस पर नहीं पड़ेगी तब तक उनके पत्तों में इस तरह का वेरिएशन नहीं आएगा। तो ये सन लविंग प्लांट है, इसलिए आपको इसे ऐसे जगह पर प्लेस करना है जहां पर कम से कम पाँच घंटे की तो डायरेक्ट सनलाइट इन पर पड़ती हो। डायरेक्ट सनलाइट जब पड़ेगी तो ये बहुत ही हेल्दीली ग्रो करेंगे और इनके पत्तों का जो वेरिएशन है वो बहुत ही उभर कर सामने आएगा, निखर कर सामने आएगा। और जब इनका वेरिएशन अच्छा से निखरेगा तभी ये इतने खूबसूरत लगेंगे। ये देखिए मेरे प्लांट जो है वो छः घंटे की धूप में रहते हैं।
डायरेक्ट सनलाइट में छः क्या मैं तो कहती हूँ कि सात घंटे शायद वो रहते हैं, क्योंकि मैंने जहाँ बालकनी में इसे प्लेस किया है, वहाँ सुबह के सात बजे से धूप आने शुरू हो जाते हैं और शाम में करीब करीब तीन बजे तक या दो बजे तक वहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट मिलते रहते हैं। इसके कारण देखिए भीतर भीतर से जितने भी ब्रांच हैं, सभी ब्रांच में इनके नए नए ब्रांच निकले हुए हैं, इनकी डालियों में। और इन्हें कटिंग से बहुत ही आसानी से प्रोपोगेट किया जा सकता है। आप इनके कटिंग करेंगे तो ये बहुत तेज़ी से ग्रोथ करेंगे। जहाँ से आप कटिंग करेंगे, वहाँ से इनके कई सारे ब्रांचेज निकलेंगे और उतने ही ज़्यादा ये घने होते जाएँगे। कई जगह आपको मेरे प्लांट में कटिंग दिख रही होगी, वहाँ से मैंने कटिंग किया तो तुरंत एक नए ब्रांच 10, 15, 20 दिन के अंदर एक नए ब्रांच निकल आते हैं और फिर वो तेज़ी से बढ़ना शुरू होते हैं। अब आप देखिए कि इनका जो टिप वाला एरिया है वो कितना खूबसूरत है, लगता है जैसे कोई फूल खिला हुआ हो। और इनके कलर भी ऐसे हैं कि फूल की तरह ही लगते हैं। तो इसी तरह से बढ़ते चले जाते हैं और धीरे धीरे बढ़ के जब ये घने हो जाते हैं और इनकी ऊंचाई पाँच फीट तक तो इनकी ऊंचाई जाती ही जाती है। कभी कभी किसी किसी एरिया में यदि ये ज़मीन पर लगे हुए हो, ग्राउंड पर लगे हुए हो तो छः फीट तक भी इनकी ऊंचाई चली जाती है। तो हम यदि प्लांट किसी पॉट में लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा हमें ऊंचाई नहीं रखनी है, तब भी तीन फीट की ऊंचाई रख करके हम इसका बहुत ही अच्छे से इनको ग्रोथ दे सकते हैं और ऐसे में ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं।
दोस्तों, ये 10 इंच के पॉट में बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करता है। जब ये बहुत बड़े हो जाते हैं तो आप इन्हें 12 इंच के पॉट में लगा सकते हैं, लेकिन इनके लिए 10 इंच का पॉट बहुत ही अच्छा होता है। और अब मैं बात कर लूँ इनके वाटरिंग का, क्योंकि बहुत ज़्यादा इन्हें नमी नहीं चाहिए, मॉइस्चर नहीं चाहिए। जाड़े के दिनों में स्पेशली इनमें पानी कम देना है। जब इनकी ऊपर की एक इंच की लेयर बिल्कुल ड्राई हो जाए तभी आप इसे वाटरिंग करें, अदरवाइज़ ये पीले, इनके पत्ते पीले होने लगेंगे और सारे पत्तियाँ गिर जाएँगे। क्योंकि वह जो पीरियड है इनके डोरमेंसी का पीरियड है तो ये रुक जाता है इनका ग्रोथ। ऐसे में यदि आप इन्हें पानी दे देते हैं तो धीरे धीरे इनकी पत्तियाँ पीले होने लगती है और सारी पत्तियाँ गिरने लगती है और ये बिल्कुल डंडी डंडी जैसे ही रह जाते हैं। तो ऐसे में लोगों को यह फील होता है कि ये डाई हो गए हैं और इस तरह से वो या तो उन्हें निकाल देते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि पानी कम देना है विंटर में, ताकि इनकी ग्रोथ रुकी भी रहे तो भी ये अपने आप को अच्छे से बनाए रखें। ये बहुत ही इजी टू ग्रो है, बस इन्हें साल में आप एक बार फर्टिलाइज़र दीजिए और फर्टिलाइज़र देने का समय या तो मार्च हो या फिर अभी अक्टूबर हो। अक्टूबर में अच्छी तरह बारिशों के बाद गुड़ाई करके और इसमें वर्मी कंपोस्ट या काउ डंग कंपोस्ट डाल दीजिए। तो देखिए ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करते हैं दोस्तों। बस इतनी सी केयर टिप्स है इनकी, आप इनके थोड़ा सा ध्यान देते हैं तो ये बहुत ही आपके गार्डन में सुंदर लगेंगे और लगातार ऐसे ही हरियाली फैलाते रहेंगे, ब्यूटीफुल लगते रहेंगे। तो मुझे लगता है दोस्तों मैंने इसके बारे में सारी जानकारी आप लोगों को दे दी। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक मेरे साथ बने रहें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें ताकि आपका ये प्लांट आपके गार्डन में इसी तरह से अच्छे से ग्रोथ करता रहे और आपके गार्डन की ब्यूटी को बढ़ाते रहे।